नमस्कार, मैं SK मिश्रा शार्प केरियर में आपका स्वागत करता हूँ और आज का मेरा टॉपिक है कॉन्वर्सेशन, बाचीत और बाचीत है ये दो दोस्तों के बीच में जिसमें से एक का पर्ष खो गया है बाचीत शुरूँ, हेलो कह दो या हाई कह दो कुछ भी कह सकते हैं इसमें से, हेलो, राहुल, हाई राहुल, कुछ भी कह सकते हैं आप कैसे हैं, या आप बोलेंगे, हाउ डू यू डू, आप कैसे हैं, डोनों का अर्थ एक ही होता हाउ आर यू, हाउ डू यू डू, कुछ ही बोल सकते हैं इसमें से नॉर्ट गुल बढ़िया नहीं है हाल चाल कुछ नॉर्ट गुल बहुत अच्छा नहीं है वाई ऐसा क्यों क्या वाट हो गई what happened what happened क्या हुआ वही ऐसा क्यों हाल चाल चाही नहीं है my wallet has been stolen by someone someone has stolen my wallet my wallet has been stolen by someone या my wallet was stolen by someone तो इस तरीके से हम बोल सकते है my wallet was stolen मेरा पर्स चोरी हुए मेरा पर्स चोरी हुए मेरा पर्स चोरी हुए somebody picked my pocket it seems ऐसा लगता है somebody has picked my pocket किसी ने मेरी जेव काट लिए ऐसा लगता है ऐसा लगता है कि अंगरेजी होती है it seems देखें how did this happen ये सब कैसे हुआ I think that it was stolen मैं समझता हूँ that it was stolen कि चोरी हुए मेरा पर्स when I was getting on the bus जब मैं बस में चड़ रहा था जहां तक मेरा ख्याल है I think that it was stolen कि मेरा पर्स चोरी हुए when I was getting on the bus जब मैं बस में चड़ रहा था तो इतना वास्तब में भी ऐसा होता है इसलिए मैंने ये चीज़ी उज़ की है चड़ते बस में और उतरते समय ऐसा होने की बहुत ज़्यादा संभावना होती है जब भीर ज़्यादा हो तो और भी ज़्यादा संभावना होती है पर्स निकल लेगी कैन आई डू एनिजिंग फॉर यू क्या मैं तुमारे लिए कुछ कर सकता हूं बहुत दोस्त है तो वह उसने कहा कि बहुत तुमारा पर्स अगर खो गया है निकल गया है किसी ने चुरा लिया है तो मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूं जिसका पर्स चुरा था वो व्यक्ति कह रहा है किया मैं तुमसे कुछ पैसे उधार ले सकता हूं बार माने उधार लेना क्यों नहीं कितने पैसे की जरूए से बताओ कितने रुप्र की जरूए से व takiej नॉन हाओ मर्ल डी नीड कितने पैसे की जरूए से आपाओट 1000 रुपीज लग्भाग 1000 रुप्र खाम के देख strang कि अभाउट MI बहुत बहुत धन्यवाद आपका, I will pay you back after some days, कुछ दिनों के बाद, मैं तुमारे पैचे बापिस कर दूँगा, I will pay you back, बापस कर दूँगा, pay you back, बापस कर दूँगा, after some days, कुछ दिनों के बाद, ओके, ठीक है, it generally happens, ऐसा तो होता ही रहता है, it generally happens, it usually happens, ऐसा तो होता ही रहता है, don't worry at all, कुई चिंता की जरुवत नहीं है, what are you going to do, क्या करने जा रहे थे, what were you going to do, क्या करने जा रहे थे, I was going to buy some books, मैं किताबे खरीजने जा रहा हूँ, I am going to buy some books, मैं किताबे खरीजने जा रहा हूँ, कुछ भी कह सकते हैं, what are you going to do, क्या करने जा रहे, तो past tense हो जाएगा, तो past में हो जाएगा, past में present में, जोनों में जिसमें कहना चाहें, कह दो, may I go with you, क्या मैं तुभारे साथ चलूं, may I accompany you, क्या मैं आपके साथ चल सकता हूँ, may I go with you, क्या मैं तुभारे साथ चलूं, yes, हाँ, of course, जरूर, you are most welcome, तुभारा बहुत-बहुत स्वागत है, I will be back in five minutes, five minutes में बापस आ रहा हूँ, I am going to get ready, मैं तयार होने जा रहा हूँ, I am going to get ready, तो मैंने लिखा नहीं है, I am going to get ready, मैं तयार होने जा रहा हूँ, I will be back in five minutes, five minutes में बापस आ रहा हूँगा, ओके ठीक है I will wait for you मैं तुम्हारा यहां इंतिजार करूँगा I will wait for you मैं तुम्हारा यहां इंतिजार करूँगा तो यह मैंने छोटी सी दो दोस्तों के बीच इस जिसमें से एक कप पर्स हो गया है यह बाचीत मैंने आपके सामने रखी इसके बाद मैं कुछ वाक्ते आपको दे रहा हूँ जो के बाचीत में उप्योगी बहुत ज्यादा है इसके अलावा बाचीत के अलावा भी बाचीत तो पूरी होई अब मैं बाचीत में कुछ अन्य वाक्ते जो प्रियोग होते हैं वो दे रहा हूँ अपना अच्छे से ख्याल रखना, अपना अच्छे से ख्याल रखना, ध्यान रहे, take good care of yourself, take good care of yourself, अपना अच्छे से ख्याल रखना, या good, या अगर अच्छे से भी लगाना, take care of yourself लगा दो, good लगाना ही मत, अगर अच्छे से ख्याल रखना, ऐसे नहीं कहना चाहिए तो, take take care of yourself, अपना ध्यान रखो, अपना खेल रखो, यह दवाई कड़वी लगती है, किसी को दवाई दो, बच्चे को तो तो मिशेश रूप से, दवाई कड़वी लगती है, This medicine tastes bitter Bitter माने कडवी Tastes लगती है Swad में लगती है This medicine Medicine माने दवाई ये दवाई कडवी लगती है This medicine tastes bitter पूरे दिन बर साथ होती रखे अब ये sentence कैसे बनेगा पूरे दिन बर साथ होती रखे The rain continues All the day सारे दिन बर साथ होती रही The rain The rain Rain मने वर्षा बारिश बर साथ The rain continues all day सारे दिन Continued शब्ध है Continued all day सारे दिन बर साथ होती रही पानी पीने लायक नहीं है कोई भी चीज के लिए आप कह सकते है चाय पीने लायक नहीं है जूद पीने लायक नहीं है इस तरीके से कोई पीने की चीज के लिए ये शब्द आ सकता है The water is not drinkable ड्रिंक माने पीना अबल माने लायक होना ड्रिंक अबल नॉट ड्रिंक अबल यानि इस लायक ही ना होना पीने के लायक ना होना ड्रिंक माने पीना The water is not drinkable पानी पीने लायक नहीं है Milk is not drinkable ड्रिंक नहीं है The tea is not drinkable चाय पीने लायक नहीं है इस तरीके से हम बोल सकते हैं वह बुखार के करण बिस्तर पर लेकी हुई है She is lying in the bed with fever She is lying in the bed with fever बुखार है उसको बुखार के करण बिस्तर में पड़ी हुई है My mother is lying in the bed with fever My mother is lying in the bed with fever My father is lying in the bed with fever My father is lying in the bed with fever My father is lying in the bed with fever अगला देखें मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या पड़ी हुई है I don't know I don't know मुझे नहीं पता मैं नहीं जानता I don't know what to study क्या पढ़ू What to do क्या करूँ How to do कैसे करूँ जिस सब हम लगा सकते हैं I don't know मैं नहीं जानता What to do क्या करूँ What to study क्या पढ़ू How to study कैसे पढ़ू यह सब इस तरीके से सेंटेंचेज बन सकते हैं मैं रवी और शाम के बीच में बैठा मैं रवी और शाम के बीच में बैठा तो जब दो वेक्ती हों तो बिट्वीन का यूज होगा ज्यान रहे बिट्वीन शब्द का और ज्यादे हों ज्यादा हों तो अमंग का यूज होता है ज्यादे के बीच में अगर वो बैठा है तो अमंग शब्द का यूज होगा दो के बीच में बैठा है तो बिटवीन शब्द का योग यूज होगा I said मैं बैठा I said पास्ट इनेफिट टेंज है I said between रवी एंड राम रवी और राम के बीच में मैं बैठा इस परकार से ये सेंटेंज बनेंगे If no one is jealous of you It means you are not progressing very well अगर आप से कोई जल नहीं रहा है तो समझलो आप उन्नती ही नहीं कर रहे यदि कोई आप से जलता है तो आप उन्नती कर रहे तो जल रहा है वो और आप उन्नती नहीं कर रहे है कौन जलेगा आप से कैसी लेगी मेरी ये वीडियो like करें, share करें, subscribe करें, God bless you, thank you very much.